नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हरीश कुमार आपके बीच लेकर उपस्थित हो चुका हूँ मैथ का एपिसोड नंबर 11। आज का जो एपिसोड है काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है और आपने एपिसोड नंबर 10 भी देखा होगा, आपको उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे मैथ के क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। एपिसोड 11 भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें भी आप विगत वर्षों में आप भिन्न भिन्न एग्जामों में आए हुए प्रश्नों का कलेक्शन देखेंगे और इस एपिसोड के माध्यम से मैं आपको कुछ और नया सिखाने की कोशिश करूंगा और जो छात्र पहले से जानते हैं वो इस एपिसोड के माध्यम से अपनी प्रैक्टिस करेंगे। आपको बताएं, हमारे इस एपिसोड का मेन उद्देश्य यह है कि कोई भी आपका एग्ज़ाम है, चाहे police हो, चाहे SSC हो, चाहे RAILWAY हो, चाहे आपका कोई भी टीचर वाला एग्ज़ाम हो, ठीक है, जिसमें आपका अर्थमेटिक एडवांस आता है, वो इन इस एपिसोड के माध्यम से, इस एपिसोड सीरीज के माध्यम से आपके सभी एग्ज़ाम कवर हो जाने हैं। तो चलते हैं सीधा हम क्वेश्चन नंबर वन की तरफ, देखेंगे वन बाई वन करके। देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आप इसे पढ़िए और अपना आंसर दीजिए। देखो जब भी कभी हम कोई क्वेश्चन का हल करते हैं तो सबसे पहले हमें बड़े ध्यानपूर्वक वो पढ़ना है, पढ़ने के बाद फिर अपना आंसर देना है। तो देखो करना कैसे है, ये एक अंतर्राष्ट्रीय भोज है, ठीक है, उसमें उपस्थित क्या है, लोग हैं, ठीक है। लोगों में से एक बटे पाँच लोग फ्रेंच पुरुष हैं। एक बटे पाँच लोग जो हैं ये कौन से हैं आपके, फ्रेंच पुरुष। फिर बोला यदि भोज में फ्रेंच महिलाओं की बात करते हैं तो फ्रेंच महिला जो बोली गई है, फ्रेंच महिलाओं की जो संख्या है वह फ्रेंच पुरुषों की संख्या से कितना ज़्यादा है, दो बटे तीन ज़्यादा थी। फिर कह रहा और भोज में और कोई भी फ्रेंच नागरिक उपस्थित नहीं है, ठीक है, और कोई फ्रेंच नागरिक उपस्थित नहीं है, तो ये पूछ रहा है गैर फ्रेंच लोगों की संख्या कितनी है। तो देखो मैं ऐसे कितने लोग मानूं अंतर्राष्ट्रीय भोज में, तो देखो यहाँ देखेंगे भोज में कुल व्यक्ति जो मानिए आप, वो ऐसे व्यक्ति मानिए जो आपका पाँच से भी पूर्णतः व्यक्त हो जाए और तीन से भी, तो आप बोलोगे पाँच और तीन का एलसीएम कितना होता है, पंद्रह। तो ये माने मैंने कुल व्यक्ति कितने माने, लेट पंद्रह। अब देखो पंद्रह व्यक्ति कुल मान लिए मैंने। इसके बाद मैं इसको तीन एरो के साथ आपको इधर दिखाऊंगा, ये समझिए ये पहला जो एरो है, पहला जो हिस्सा है, ये आपका इंडिकेट करेगा फ्रेंच, ये आपका हो गया फ्रेंच पुरुषों को इंडिकेट करेगा और दूसरा जो है ये है आपकी फ्रेंच महिलाओं को इंडिकेट करेगा और ये हो गए गैर फ्रेंच लोग। तो ये आपके ये आपके लोग दिख रहे हैं, एक फ्रेंच पुरुष लोग हैं, एक फ्रेंच महिला और दूसरा गैर फ्रेंच। ये आपके तीन तरीके के यहाँ व्यक्ति हैं, ठीक है। अब समझना जरा, इसमें जो बोला गया है, इसमें बोला गया है एक बटे पाँच लोग, पंद्रह का एक बटे पाँच निकालिए तो पंद्रह का एक बटे पाँच निकालेंगे तो फ्रेंच पुरुष कितने आने हैं? तीन। जबकि फ्रेंच महिलाओं की जो संख्या है वो किस पे डिपेंड है? फ्रेंच पुरुषों की संख्या से दो बटे तीन ज़्यादा। हमें पता है फ्रेंच जो पुरुष आए वो कितने आए हैं आपके? तीन। तो देखो तीन का अगर मैं दो बटे तीन निकालता हूँ तो कितना आएगा? आप बोलेंगे सर दो, और दो क्या है वो? ज़्यादा। तो प्लस के क्या और करना है? दो। तो कहने का मतलब है इनकी जो संख्या होगी फ्रेंच महिलाओं की संख्या फ्रेंच पुरुषों की अपेक्षा कितनी ज़्यादा होगी? प्लस टू। तो तीन और दो पाँच, तो ये हो गए पाँच। अब ये बताइए गैर फ्रेंच कितने होंगे? तो आप बोलेंगे सर पंद्रह में से पंद्रह में से तीन तो हो गए आपके फ्रेंच पुरुष, और फ्रेंच महिला कितनी हो गई? पाँच। तो गैर फ्रेंच कितने होंगे? पंद्रह में से पाँच और तीन आठ घटा दीजिए, तो ये कितना आना है आपका? सात। तो ये पूछा गया है ये हिस्सा कितना है, तो हिस्सा कितना बनेगा? सात बटे टोटल कितने हैं? पंद्रह। चेक करिए सात बटे पंद्रह कौन से ऑप्शन में दिया है? सात बटे पंद्रह option number D. Option D क्या आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब, नेक्स्ट क्वेश्चन किस प्रकार है? I hope समझ में आ गया होगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए क्या आएगा। इसमें निकालना आपको एक्स का मान, तो देखो कैसे निकालेंगे हम एक्स का मान, यहाँ से समझना है 625। देखो एक्स किसके ऊपर बैठा है? 625 के ऊपर, और ये क्या है? 25। हमें पता है क्या मैं 625 को 25 की पावर कर सकता हूँ, क्योंकि जब बेस बेस समान होंगे तो घातों की क्या हो जाएगी? तुलना। तो देखो 625 को मैं क्या लिख सकता हूँ? 25 की पावर, 25 की पावर, देखो 25 की पावर 2 करते हैं तो कितना आता है? 625। तो इसको लिख सकता हूँ 25 की पावर 2 और घात की घात से क्या होगी? गुणा दो एक्स माइनस के तीन बराबर, यहाँ पर जो लिखा हुआ है 25 की पावर, ठीक है, बेस से बेस समान हो जाना है। तो देखो क्या लिखा है? छः, छः की पावर एक की पावर छः की पावर दस। तो देखो जब पावर के ऊपर पावर के ऊपर पावर होती है तो इनको सबसे ऊपर से हल करते हैं। देखो छः की पावर दस खोलूंगा जो भी आएगा, ठीक है, लेकिन एक की पावर कुछ भी खोलते हैं, ये आपको कॉन्सेप्ट पता होगा। एक की पावर कोई भी नेचुरल नंबर खोल लीजिए, कोई भी नेचुरल नंबर खोलेंगे तो क्या आएगा आपका? वन ही आना है। तो कहने का मतलब है वन की पावर कुछ भी हो वन ही आना है। अब छः की पावर वन खोलते हैं तो क्या आएगा? छः ही आएगा। तो कहने का मतलब है सिर्फ आपको ये इतना ही लिखना है, क्योंकि छः की पावर वन खोलेंगे तो क्या आएगा? छः ही आएगा, क्योंकि वन की पावर कुछ भी खोला था तो क्या आया? वन, और छः की पावर वन खोलेंगे तो क्या आएगा? छः ही आएगा। तो सिर्फ ये आपका पच्चीस की पावर क्या आना है, इसका रिजल्ट छः, इससे ऊपर का रिजल्ट क्या बन जाएगा? वन। अब देखिए बस इतना हल करना था। अब हमें पता पड़ गया इसके बेस समान है, पच्चीस, पच्चीस समान है, तो बेस से बेस आपका खत्म हो गया। कंपेयर करेंगे तो ये बनेगा आपका दो, दो एक्स माइनस तीन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बराबर छः, दो से क्या बार कट गया? तीन बार, तो दो एक्स माइनस तीन बराबर तीन, तो दो एक्स का मान आएगा तीन, इधर को जोड़ेंगे तो तीन और तीन छः, एक्स की वैल्यू कितनी आनी है? तीन। भाई दो से छः कितनी बार कट जाएगा? थ्री टाइम्स। तो इसका राइट आंसर आएगा option number B, correct answer. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है इसे समझिए। देखो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ये दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है, उत्तर प्रदेश police में आया हुआ क्वेश्चन है ये आपका। आप भली भांति जानते हैं कि, अ, जो मैथ का जो होता है पोर्शन, ये एक दूसरे एग्जाम में, जैसे SSC जीडी का जो पेपर है उसके कुछ क्वेश्चन आपको CHSL में देखने को मिल जाएंगे, CHSL के कुछ क्वेश्चन आपको SSC जीडी में मिल जाएंगे, दिल्ली police के कुछ क्वेश्चन आपको, अ, कांस्टेबल के एग्जाम में मिल जाते हैं, जैसे कि तुम्हारा यूपी police हो गया और एमपी police हो गया, और भी विभिन्न विभिन्न police, पुलिसों के एग्जाम में मिल जाते हैं। और CGL का आपने देखा होगा, CGL का जो प्री का एग्ज़ाम होता है उसके क्वेश्चन आपको, अ, विभिन्न विभिन्न एग्जामों जैसे RAILWAY में मिल जाता है, police में मिल जाता है, तो एक दूसरे से एक्सचेंज करते रहते हैं। ठीक है, और दूसरी चीज़, चलो डिजिट बदल जाती है लेकिन कॉन्सेप्ट जो होता है वो सेम पैटर्न पे ही फॉलो हो जाते हैं। तो आपको मेहनत करनी है। ठीक है, करिए, इसका आंसर क्या आया होगा। देखो मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन कितना आसान है और कैसे करना है। पहले आप मुझे एक कॉन्सेप्ट ये बताइए, आपने ये पढ़ा होगा, एक एपिसोड में मैंने करवाया भी था, एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग प्लस तीन का वर्ग, इस तरीके से अगर मैं डेट डेट डैश एन का वर्ग करता हूँ तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है N N plus one two N plus one by six. ये फॉर्मूला आपने पढ़ा है, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो देखिए यहाँ पर जो दिया गया है पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, नाइन्टी नाइन तक दिया है, स्टार्ट किया है पच्चीस से और एक बटे दस करना है। तो देखो करेंगे कैसे, मैं एक बटे दस यहाँ लिख देता हूँ। ठीक है, अब मैं इसको क्या करूँगा, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखो एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, डेट डेट डैश नाइन्टी नाइन का वर्ग। अगर इस वर्ग में से मैं समझना, मैं इसको ऐसे लिख दूं, एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, डैश डैश डैश, चौबीस का वर्ग। इसको मैं अगर इसमें से क्या कर देता हूँ, सब्ट्रैक्ट, तो बताइए आपका कौन सा वर्ग रह जाना है। तो आप बोलेंगे सर ये जो वर्ग रह जाने हैं सारे के सारे, फिर रह जाने हैं आपका पच्चीस का वर्ग, छब्बीस का वर्ग, सत्ताईस का वर्ग, अट्ठाईस का वर्ग, इस तरीके से रह जाना है। तो करिए इसका आंसर, फिर देखो कैसे करना है। एक बटे दस, मैं इसका मान कैसे निकालूंगा, देखो निन्यानवे का, एन की वैल्यू निन्यानवे और एन प्लस वन निन्यानवे और एक सौ, और जो टू एन प्लस वन जो होता है, टू एन प्लस वन होता है इन दोनों का योग, ठीक है। तो ये बनेगा आपका एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे ये बन गया बटे छः माइनस, इसी प्रकार इसको जोड़ेंगे तो चौबीस गुणा पच्चीस गुणा चौबीस और पच्चीस कितने होते हैं आपके, उनचास बटे छः। ये जो तीसरा वैल्यू होता है ना टू एन प्लस वन, ये होता है इन दोनों का योग, एन में एन जोड़ेंगे तो टू एन प्लस वन। तो सीधा सीधा मैंने ये दोनों जोड़कर यहाँ लिख दिया, ये दोनों जोड़कर यहाँ लिख दिया। यहाँ एन का काम कौन कर रहा है चौबीस, और यहाँ एन का काम कौन कर रहा है नाइन्टी नाइन। अब इसको सॉल्व करना है, ये आपको सॉल्व कैसे करेंगे, आप इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखो छः से काटिए इसको, छः से अगर मैं इसको काटता हूँ तो देखो छः से ये कट जाएगा आपका, तीन से काटो, तीन दूनी छः और तीन से ये तैंतीस बार, और दो से काटेंगे इसको तो ये पचास बार। अब इसी प्रकार इसको छः चौक चौबीस, ये चार बार कट गया, तो ये बनेगा आपका एक बटे दस। अब यहाँ से एक बटे दस बना तो ये बना आपका देखो तैंतीस गुणा पचास गुणा वन नाइन्टी नाइन माइनस ये बनेगा पच्चीस चौका सौ गुणा फोर्टी नाइन। अब देखिए गुणा करनी है आपको, तो देखो कैसे करेंगे, एक बटे दस, पहले मैं इसकी पचास की गुणा इससे कर देता हूँ, तो देखो पचास की गुणा जब हम इससे करेंगे तो ये बनेगा आपका पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह एक सोलह गुणा एक सौ निन्यानवे माइनस इसकी इससे गुणा करेंगे तो ये आपका उनचास सौ आ जाना है। अब इसकी इससे गुणा करके आपको दस का भाग देना है, तो देखो दस का भाग देंगे तो आपको पता है ये जीरो कट जानी है, ये जीरो कट जानी है। मैं इसको थोड़ा इकाई के अंक से भी चेक करूंगा तो देखो इकाई के अंक तो सभी में समान है। आपको फिर क्या करना है, इसकी इससे गुणा कर देनी है, गुणा आप कर ही लोगे, ठीक है, क्योंकि पेपर में गुणा करने का काम तो आपका ही होगा। जब इसकी इससे आप गुणा करेंगे, इसको घटाएंगे और दस का क्या दे देंगे इसमें भाग। देखो और मैं आपको बता दूं, देखो जीरो यहाँ भी कॉमन है, जीरो यहाँ भी, तो जीरो से जीरो कट जाना है, तो एक सौ पैंसठ की गुणा एक सौ निन्यानवे से करके चार सौ नब्बे घटा देंगे। चार सौ नब्बे घटाने के बाद आपका जो आंसर आ जाना है ऑप्शन नंबर बी क्या आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आप इसको सॉल्व कर लेना, दस का भाग दे देना इसकी गुणा इसमें करके घटाकर, तो ये आपका क्वेश्चन हो जाना है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन किस प्रकार है आपका।
देखिए अगला क्वेश्चन मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझा दिया है, बाकी गुणा वुणा तो आप खुद कर भी लोगे, ठीक है। देखिए इसमें देखो इसका क्या आएगा आंसर, बताइए इसका आंसर क्या आएगा। देखो ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। जीरो पॉइंट चौबीस की सबसे छोटी भिन्न की सबसे छोटी भिन्न में बदल कर लिखेंगे, तो इसको सबसे छोटी भिन्न में बदल कर कैसे लिखेंगे? देखो आपको पता है कैसे करते हैं। देखो पॉइंट ये चौबीस है, हमें पता है जब एक स्थान खत्म होगा, जब दशमलव का स्थान में काटूंगा तो वन हर किसी के नीचे विराजमान होता है। अब देखो जब दशमलव काटेंगे दशमलव के बाद क्या अंक है? एक दो, तो दो जीरो बन जानी है। अब इसको काट पीट कर दीजिए, आप काटेंगे तो देखो चार से चार से कट जाएगा, चार छिंग चौबीस और चार से कटेगा पच्चीस, तो कहने का मतलब है छः बटे पच्चीस क्या बन जाएगी इसकी फ्रैक्शन। छः बटे पच्चीस कौन से ऑप्शन में है? Option C correct answer. अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका 85, 85, 85 की बार बार क्या हो रही है? पुनरावर्ती। तो इसको फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे? देखो मैं इस नंबर को ऐसे लिख सकता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ फोर पॉइंट एट फाइव पर बार, क्योंकि पुनरावर्ती किसकी हो रही है? 85 की। और आपको रूल पता है जितने अंकों पर बार होता है इतने नौ नौ के अंक, ठीक है, जितने अंकों पर दशमलव के बाद बार होता है उतने नौ नौ के अंक। फिर दशमलव के बाद, ठीक है, दशमलव के बाद जितने अंकों पर बार नहीं होता इतनी जीरो, ऐसा कोई अंक ही नहीं है दशमलव के बाद इधर की साइड में जिस पर बार, बार ना हो, ठीक है, तो जीरो आनी नहीं है, ठीक। अब ऊपर पहुंच जाइए अंश में, ये तो हर में करके देगा। अंश का रूल होता है टोटल नंबर उतार लीजिए। टोटल नंबर जब मैं उतारूंगा तो टोटल नंबर कितना है ये फोर एट फाइव। इसमें से मुझे वह घटाना है जिस पर बार नहीं है, तो जिस पर बार नहीं है तो वो कौन है? चार। इसमें से घटाएंगे तो आपका आंसर बन के आएगा, देखो घटाइए इसमें से तो ये बनेगा पाँच में से चार घटाएंगे तो एक, और ये आपका आठ, और ये चार बटे नौ नौ। अब देखिए चेक करिए कौन से ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या आ जाएगा करेक्ट आंसर। तो ऐसा मैंने ज़्यादातर जितने भी आपने एपिसोड देखे हैं लगभग ऐसा एक क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, तो इसकी प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छे से हो जानी है ऐसे क्वेश्चनों की। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहा है एक स्कूल में बाल दिवस के दिन एक सौ पचहत्तर बच्चों में एक समान मिठाई बांटी जानी थी। वास्त-, फिर बोला वास्तव में बाल दिवस पर पैंतीस बच्चे गैर हाजिर थे और इसीलिए हर बच्चे को चार अतिरिक्त मिठाई मिली। कुल कितनी मिठाइयाँ बच्चों के लिए उपलब्ध थी ये आपको बताना है। तो देखो इसे करने का सबसे बढ़िया तरीका मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। ऐसे जितने भी सवाल हैं वो सारे हो जाने हैं। पहले बताइए टोटल बच्चे कितने हैं, तो आप बोलेंगे टोटल बच्चे कितने थे शुरू में, एक सौ पिचहत्तर। ये मैंने क्या लिख लीजिए, बच्चे, ठीक है, एक सौ पिचहत्तर बच्चे थे। अब नीचे जो लिखना है आपको, ये लिखने हैं अनुपस्थित बच्चे। देखो दो कंडीशन होती है, या तो अनुपस्थित होते हैं या फिर और नए बच्चे आ चुके होते हैं, तो वो आपको लिखने हैं नीचे, और वो कितने दिए हैं आपको, पैंतीस, ठीक है। तो देखो ये भी बच्चा गुणांक, ये भी बच्चा गुणांक, बच्चे से बच्चा कट जाएगा गुणांक, ठीक है। अब आपको लिखना है, क्या लिखना है, देखिए प्रत्येक को कितनी अतिरिक्त मिठाइयाँ मिली, चार। तो देखो ये जो चार है मिठाई, देखो पैंतीस और ये चार हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट, ये हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो देखो जब मैंने बटे पैंतीस कर दिया, जितने अनुपस्थित या और एक्स्ट्रा बच्चे आ जाएं वो हमें कहाँ रखने हैं, नीचे, और जितनी भी चीज़ अतिरिक्त मिले या कम मिले वो कहाँ रखनी है हमें, यहाँ गुणा में। और ये क्या होती हैं दोनों राशियाँ कांस्टेंट। अब देखिए ऐसा करने से इसको अगर मैं सरल कर देता हूँ तो ये आ जाएगा प्रत्येक बच्चे का हिस्सा। अब ये बताइए एक सौ पचहत्तर बच्चे जो थे ये प्रारंभ में थे या बाद में? तो आप बोलोगे सर एक सौ पचहत्तर बच्चे तो कब थे, प्रारंभ में। अगर ये बच्चे प्रारंभ के हैं तो यहाँ आएगा आपका बाद, अपोजिट आता है, बाद में प्रत्येक का हिस्सा। ये बाद में प्रत्येक का हिस्सा आता है। बाद में का मतलब है जब पैंतीस बच्चे क्या थे, गैर हाजिर, ठीक है। तो ये बाद में, अगर ये ध्यान देना है, अगर मैं यहाँ पर बाद के बच्चे लेता, बाद के बच्चे का मतलब था एक सौ पचहत्तर में से पैंतीस बच्चे कम करके लेता, तो ये प्रारंभ में प्रत्येक बच्चे का हिस्सा आता कि प्रारंभ में प्रत्येक बच्चे को कितनी कितनी मिली होंगी। अब हमने देखा मिठाइयाँ तो कितनी कितनी आएंगी, सॉल्व करिए, इसका आंसर क्या आएगा। देखो आपने सॉल्व किया होगा, देखो मैं बता देता हूँ। पैंतीस से जो ये कितनी कितनी बार कट गया, तो आप बोलेंगे सर पैंतीस से जो ये कट गया ये पाँच बार कट गया, पाँच चौक बीस, तो बाद में प्रत्येक का हिस्सा कितना आया, बीस मिठाई। प्रत्येक को कितनी मिठाई मिली, बीस मिठाई। जब प्रत्येक को बीस मिठाई मिली तो इस समय ये बताइए वास्तव में बच्चे कितने थे, तो मैं यहाँ क्या भी निकाल सकता हूँ, कुल स्वीट्स, कुल स्वीट्स निकालिए तो आप बोलेंगे सर प्रत्येक को कितनी मिठाइयाँ मिली हैं, बीस, और इस समय बच्चे जो थे वास्तव में पैंतीस गायब थे, तो एक सौ पचहत्तर में से पैंतीस घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, जीरो, एक सौ चालीस। इस समय बच्चे कितने, बच्चे कितने उपस्थित थे, एक सौ चालीस, गुणा कर दीजिए तो ये बनेगा चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस सौ क्या आ गई कुल स्वीट्स। तो मिठाइयों की संख्या कितनी थी, अट्ठाईस सौ। और बाद में प्रत्येक बच्चों को कितनी मिठाइयाँ मिल रही थी, बीस बीस। और प्रारंभ में कितनी मिलती थी, ये चार अतिरिक्त हैं, तो प्रारंभ में मिलती थी सोलह सोलह, जब सभी बच्चे उपस्थित थे। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका, देखिए ऑप्शन नंबर डी में आपको नजर आएगा। ऑप्शन डी चेक करिए, ऑप्शन डी में जो दिया गया है वो कितना दिया गया है, ये आपका नजर आ रहा है option number D, option D इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी देखना है आपको, ये रहा ऑप्शन डी आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन समझिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार है, ये भी आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सातवां, पानी से पूरी तरह भरे हुए एक पात्र का भार 16.5 किलोग्राम है। जब यह पात्र एक बटे चार भरा होता है तब उसका भार 5.25 किलोग्राम होता है। तो खाली पात्र का भार आपको ज्ञात करना है। तो देखो पात्र के लिए मैं बात करूं तो पात्र को इंग्लिश में बोलते हैं वेसल, ठीक है। तो वेसल जो है, मैं इसको वेसल, देखो यहाँ लिखूंगा वेसल का वेट प्लस वाटर बराबर, जब पूरा भरा होता है तो देखो पूरा भरे में किस किस का वेट जुड़ेगा, एक तो बर्तन का वेट, पात्र का वेट प्लस पानी का वेट। टोटल कितना दिया गया है, ये दिया गया है सोलह पॉइंट पाँच के जी, ठीक है। ये आपकी होगी समीकरण नंबर वन। मैं आपको पहले कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ, फिर आप ब-, बड़ी अच्छे तरीके से इसको समझेंगे। देखिए डायरेक्ट भी कर सकते थे, लेकिन डायरेक्ट तभी समझ में आएगा जब आपको कॉन्सेप्ट पता हो। अब इसने बोला जब यह पात्र एक बटे चार भरा होता है, आप जानते हैं पात्र जो वेसल है उसका तो वेट कांस्टेंट रहेगा, चाहे आप उसमें दो लीटर पानी भर लो, चाहे तीन भर लो, चाहे मान लो बाल्टी आपकी तीन किलो की है खाली बाल्टी, अब पानी भरोगे तो पानी से ही तो वेट बढ़ेगा घटेगा, पानी ज़्यादा भर दोगे तो वेट ज़्यादा हो जाएगा, पानी कम भरोगे तो वेट कम हो जाएगा। तो डिपेंड करता है ये आपका पानी पर। तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ, वेसल वेट, वेसल का वेट जो है ये तो कांस्टेंट है। अब एक बटे चार जो होगा वो होगा पानी, एक बटे चार भरा होने का मतलब है पानी कितना है इसमें अब इस समय, जो पहले पानी का वेट था डब्लू, अब वो वाटर, इतना वाटर ना होकर उसका कितना हिस्सा हो गया एक बटे चार। तो इस प्रकार जोड़ते हैं तो इसका मान कितना दी, कितना बन दिया है इसमें पाँच पॉइंट पच्चीस किलोग्राम। अब हमें पता है कि इस तरीके से ये दिया गया है। अब ये बताइए आपको निकालना कहाँ है, खाली पात्र का भार। तो इसमें जो ज्ञात करना है आपको वी डब्ल्यू, वेसल का वेट कितना आएगा ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। वेसल का वेट कितना आएगा तो ये आपको बताना है। तो देखो कैसे बताएंगे आप इसको। सबसे पहले इसमें क्या करना है मुझे, मैं ऐसा क्या करूं कि डब्लू खत्म हो जाए। भाई डब्लू गुणांक खत्म हो जाएगा तो बचना क्या चाहिए, सिर्फ वी गुणांक, तभी हमारा आंसर आएगा। तो मैं ऐसा क्या करूंगा, आप बोलेंगे सर इसमें ये चार खत्म कर दीजिए, एक डब्लू है ये भी एक डब्लू लाना है, तो इसमें किसकी गुणा करिए, तो आप बोलेंगे सर इसमें गुणा करिए आप चार की। चार की गुणा करूंगा तो देखो ये बन के आएगा आपका, ये बन जाएगा चार वी डब्लू प्लस चार की गुणा यहाँ करेंगे तो ख़त्म हो जाएगा, तो डब्लू बराबर पच्चीस चौका पच्चीस चौका सौ, तो ये बनेगा आपका जीरो जीरो और पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, तो ये बन जाएगा आपका इतने किलोग्राम। अब ये जो बन के आई है ये आपकी आ गई समीकरण नंबर टू। अब देखो मैं अगर समीकरण टू में से समीकरण नंबर फर्स्ट घटा देता हूँ, ठीक है, तो देखो चार वी डब्ल्यू में से एक वी डब्ल्यू घटाएंगे तो कितना आएगा आपका तीन वी डब्ल्यू बराबर, भैया डब्ल्यू से डब्ल्यू ये कट जाएगा घटाने पर, ठीक है, इक्कीस में से इसको घटाइए तो ये बचेगा आपका चार पॉइंट पाँच, घटाने पर आएगा चार पॉइंट पाँच के जी। अब इसमें से देखिए तीन का भाग दे दीजिए, आपका सीधा आंसर, तीन का भाग दे दीजिए, काटिए तो वेसल का जो वेट आएगा उसका वेट आ जाना है तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह। चेक करिए वन पॉइंट फाइव के जी किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है, कई बार विभिन्न विभिन्न एग्जामों में ये पूछा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका किस प्रकार है। अगला क्वेश्चन आपको समझना है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और जल्दी से आप कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या आएगा। अगर कोई भाई जानता है करना, ऐसा नहीं है बहुत स्टूडेंट है जो पहले से ही ऐसे क्वेश्चन करना जानते हैं, लेकिन उनसे भी मेरा यही अनुरोध है इसका जल्दी से करके आंसर बताइए क्या आएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए, जल्दी से बताइए कमेंट करके इसका आंसर आएगा क्या। देखो मैं आपको बता देता हूँ ये क्वेश्चन करना कैसे है, आप भी करिए। देखो इसमें जो बोला गया है, इसमें बोला गया है एक लिफ्ट की क्षमता बारह वयस्क या बीस बच्चों की है। मतलब कि मैं लिफ्ट में या तो बारह वयस्क चढ़ा दूं तो ले जाएगी वो, या फिर बीस बच्चे चढ़ा दूं उसके अंदर, मतलब बढ़ा दे, बढ़ा दे, मतलब उसके अंदर बढ़ा देते हैं तो उनको ले जा सकती है, ठीक है। तो चाहे तो आप उस लिफ्ट के अंदर बारह वयस्क भेज दीजिए, चाहे उसके अंदर बीस बच्चे भेज दीजिए, वो उनको ले जा सकती है। अब इसमें बोला इस लिफ्ट पर पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क चढ़ सकते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे हम इसको। हमें पता है बारह वयस्क का मतलब है आपका, बारह वयस्क का मतलब है बीस बच्चे। तो देखिए यहां से बात करते हैं, काटिए चार से चार तिया बारह, तीन वयस्क का मतलब कितना आता है आपका पांच बच्चे।
ये आपको भली भांति वहीं से नजर आ रहा है, ठीक है। तो तीन वयस्क का मतलब है पांच बच्चे। कहने का मतलब है अगर पांच बच्चों की जगह मैं कितने वयस्क भी ले जा सकता हूँ? तीन वयस्क। पांच बच्चों की जगह तीन वयस्क भी ले जा सकता हूँ और तीन वयस्क की जगह पांच बच्चे भी ले जा सकता हूँ। तो इसमें बोला है पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क चढ़ सकते हैं। तो देखो पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क चढ़ सकते हैं। हमें पता है लिफ्ट की जो क्षमता है वो कितने बच्चों को ले जाने की है, बीस बच्चों को ले जाने की है। बीस बच्चों में से मैंने क्या किया, पंद्रह तो बच्चे चढ़ा दिए लिफ्ट के अंदर, ठीक है। बचे कितने बच्चे अब? पांच बच्चे बचे। बचे कितने बच्चे? पांच, क्योंकि लिफ्ट की क्षमता कितने बच्चों को ले जाने की है? बीस बच्चों को, जिसमें मैंने पंद्रह बच्चे चढ़ा दिए, बचे कितने? पांच बच्चे। और आपको पता है पांच बच्चों की जगह मैं क्या भी ले जा सकता हूँ? पांच बच्चों का मतलब क्या है? पांच बच्चों का मतलब है आप तीन वयस्क भी ले जा सकते हैं। तो इसकी जगह मैं क्या भी ले जा सकता हूँ? तीन वयस्क। तो इसमें बोला है पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क चढ़ सकते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तीन, तीन वयस्क। क्योंकि आपको बताया लिफ्ट की क्षमता है बीस बच्चों की, मैंने पंद्रह तो बच्चे चढ़ा दिए, और आपको बताया जब पंद्रह बच्चे चढ़ गए, ठीक है, तो बचे कितने बच्चे अब? पाँच। और पांच बच्चों का मतलब कितने वयस्क हैं? तीन वयस्क। तो इसका राइट आंसर आएगा option number A correct answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन था, क्योंकि ऐसा भी लगता है जैसे कि आंसर आपका क्या आएगा, नौ वयस्क, ठीक है, तो नौ वयस्क नहीं आएगा, उत्तर आएगा आपका तीन वयस्क। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन काफी अच्छा है, इसका देखिए इसका आंसर क्या आएगा। देखो मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन करना कैसे है। देखो इसमें जो है श्रेणी टाइप का है, एक बटे एक गुणा दो प्लस एक बटे दो गुणा तीन प्लस डैश डैश डैश, इसी तरीके से चला गया एक बटे उनचास गुणा पचास। आपको पहले भी मैंने ऐसा क्वेश्चन कराया है, आप भली भांति जानते हैं बीच के जितने भी होते हैं सब कट जाते हैं, बचता कौन सा है, फर्स्ट और लास्ट। तो इसमें लिख देंगे एक बटे एक माइनस एक बटे पचास, और चिन्ह किसका आता है बीच में, ये प्लस है तो क्या आएगा, अपोजिट माइनस, ठीक है। मैंने आपको कॉन्सेप्ट भी समझाया था ये। अब देखिए ये बनेगा आपका एक माइनस एक, एक बटे पचास, एक बटे पचास का मतलब जो होता है, या आप ऐसे कर लीजिए, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ पचास एकम पचास में से एक गया तो उनचास बटे पचास, ये आ गया उनचास बटे पचास, लेकिन ऑप्शन में तो उनचास बटे पचास नहीं लिख रहा, ठीक है। तो करना कैसे है, अब मैं इसमें इसका भाग दूंगा, देखो कैसे देंगे भाग, तो देखिए एक काम कर लीजिए, पचास से अच्छा भाग देना आपका किसका है, सौ का। अगर मैं इसमें दो की गुणा करूं, इसमें भी दो की गुणा करूं तो ये बनेगा उनचास दूनी नाइन्टी एट, ये बन जाएगा नाइन्टी एट और ये पचास दूनी सौ। और सौ का भाग देना बड़ा आसान है, कै स्थान पर दशमलव, दो स्थान पर दशमलव। तो इसका राइट आंसर आ जाना ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर। ठीक है, तो देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपका, ऐसा क्वेश्चन पेपर में पूछ लिया जाता है और बहुत इजी क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आप समझिए, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो किस प्रकार है, और ये इस एपिसोड का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न का मान ज्ञात करें। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को करते कैसे, अंदर से देखिए, अंदर क्या लिखा हुआ है इक्यासी, मैं इक्यासी की पावर जो दी गई है वो क्या दी है दो, और आप भी को पता है घात की घात से क्या होती है गुणा, तो इसकी भी घात कितनी है तीन, तो मैं तीन की गुणा करूंगा। इसकी भी घात कितनी दे रखी है ये देखो इस तरीके से अगर तीन लिखा हुआ तो इसका मतलब होता है जो अंदर लिखा हुआ है, सपोज करो x है, x की घात इसका मतलब हुआ वन बाई थ्री, तो देखो करणी घात जो है तीन है, इसका मतलब होता है घातांक के रूप में लिखते हैं एक बटे तीन, तो ये आएगा आपका एक बटे तीन, और इसमें जो लिखा हुआ अंडर रूट में आठ, तो इसका मतलब बनेगा एक बटे आठ। इसको सॉल्व कर दीजिए, सवाल खत्म। देखो तीन से तीन कट गया, दो से क्या बार कट गया, चार बार, तो ये बना इक्यासी। अब इक्यासी को मैं चार पावर में कैसे लिख सकता हूँ, इक्यासी होता है तीन की पावर चार, और यहाँ कितना बचा था एक बटे चार, चार से चार कट गया तो आपका राइट आंसर क्या आ गया थ्री। चेक करिए कौन से ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन डी। तो ऑप्शन डी में इसका करेक्ट आंसर आपको मिल गया। तो आपकी समझ में ये सारे क्वेश्चन बड़े अच्छे से आए गए आए आ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए, अब आपका ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। मैंने आपको दस क्वेश्चन कराए, दस के दस क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण थे एग्जाम की दृष्टि से। आप इन्हें देखते रहिए और चैनल को आप सब्सक्राइब करते रहिए और शेयर भी करते रहिए। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ मैं आपसे विदाई लेता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड नंबर बारह में। टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।